हम आपके लिए चाँद सूरज की बहुत ही प्यारी और रोचक कहानी लेकर आए हैं। दोस्तों, एक समय की बात है, एक गांव में एक बुढ़िया माई रहती थी। वह बुढ़िया माई बहुत ही ज्यादा गरीब थी। उसके दो बेटे थे, चाँद और सूरज। एक दिन गांव के जमींदार के बेटे की शादी थी। शादी की खुशी में जमींदार ने गांव के सभी अमीर गरीब को अपने यहाँ भर पेट दावत के लिए बुलाया था। बुढ़िया माई के दोनों बच्चे भी जमींदार के घर दावत पर जाने की जिद करने लगे। बुढ़िया माई ने उन्हें अच्छे कपड़े पहनाकर तैयार कर दिया और पड़ोसियों के साथ जमींदार के घर पर भेज दिया। जमींदार के घर पर जैसे ही खाना परोसा गया, छोटे बेटे चाँद ने खाना छुपाकर अपनी माँ के लिए रख लिया, लेकिन बड़ा बेटा सूरज स्वादिष्ट भोजन को देखकर जल्दी जल्दी खाने लगा। बुढ़िया माई दरवाजे पर खड़े होकर अपने बच्चों के आने का इंतजार कर रही थी। बच्चों को देखकर उसने पूछा, तुम दोनों ने क्या क्या खाया? बड़ा बेटा बोला, माँ खाना इतना स्वादिष्ट था कि मैं आपको बता नहीं सकता, तो मेरे लिए ले आता, मैं भी स्वाद चख लेती। बुढ़िया माई ने कहा। बुढ़िया माई की बात सुनकर सूरज बोला, माँ मुझे तो तुम्हारे लिए कुछ लेना याद ही नहीं रहा। चाँद ने अपने पास छुपा कर रखा खाना माँ को देते हुए बोला, माँ ये तुम्हारे लिए है। बुढ़िया माई चिल्लाते हुए बोली, तूने चोरी की और मेरे लिए खाना चुराया। चाँद बोला, नहीं माँ, मैंने कोई चोरी नहीं की, मुझे जो कुछ दिया गया था मैं वही लेकर आया हूँ। छोटे बेटे की बात सुनकर बुढ़िया माई की आंखों से आंसू बहने लगे। उसने चाँद को गले लगाते हुए कहा, आज से तू आसमान में चंद्रमा की तरह रात में चमकेगा, तुझे देखकर सभी खुश होंगे और तुझे चंदा मामा कहेंगे। इसके बाद बुढ़िया माई ने बड़े बेटे सूरज को अभिशाप देते हुए कहा, तू सूरज बनकर दिन में निकलेगा, तेरी गर्मी की तपिश की वजह से सभी लोग तुझसे नफरत करेंगे। जिससे कहा जाता है दोस्तों, उस दिन से चाँद रात में और सूरज दिन में निकलने लग गया था। तो दोस्तों, कैसा लगा आपको ये वीडियो? आप हमें कमेंट बॉक्स में बताएं तथा अपने दोस्तों और रिश्तेदारों को इसे ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। और हाँ दोस्तों, अगर आपने मेरा चैनल Bhakti Khabar सब्सक्राइब नहीं किया है तो दोस्तों उसे सब्सक्राइब कर लीजिए। साथ ही बेल आइकन के बटन को क्लिक करना मत भूलिए ताकि मेरे ऐसे ही वीडियो आपको जल्द ही मिल सके। धन्यवाद।